Hello, hi everyone, welcome back to my channel meenus life. एक बात uh, फिर से बहुत ज़्यादा उठ रही है, ट्रांसजेंडर वर्ड। ट्रांसजेंडर वर्ड बहुत ज़्यादा उठ रही है। इसके साथ साथ ये बोला जा रहा है बार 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 कि मीनू को उसने ट्रांसजेंडर बोला, ठीक है। तो ये बात शुरू कहाँ से हुई थी, सबसे पहले तो मैं ये बताती हूँ और आगे बात करेंगे इनकी लाइफ पर, ठीक है। तो हाँ, उसने सबसे पहले गधे ने एक वीडियो बनाया था जिसमें उसने ये बोला था कि सभी reaction वाले नीच हैं, सभी reaction वालों को बोला था। या ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, video है भी उसके, आप लोग जाकर देख लीजिएगा। उसने सभी reaction वालों को नीच बोला। मैंने बोला मैं तो नीच नहीं हूँ, ये मैं प्रूफ कर दूंगी, तू नीच है। इसलिए मैंने उसे जब प्रूफ किया नीच है, वो इतना ज़्यादा तिलमिला गया कि उसने ट्रांसजेंडर वर्ड बोला। तो उसका तो दिमाग है नहीं, शायद वो दिमागी रूप से पैदल है जिसको बोलते हैं, जिसके पास दिमाग नहीं होता है, इसलिए उसने ये बो, बोल दिया कि वो ट्रांसजेंडर है टाइप से मुझे टारगेट किया था ट्रांसजेंडर बोलकर। तो जिस मतलब लेडी ने एक बच्चे को जन्म दिया है <laughs> उसको वो ट्रांसजेंडर बोल रहा तो वो उसका दिमाग ख़राब है, ठीक है, वो चीज़। लेकिन वो कितना बड़ा नीच है ये मैंने प्रूव कर दिया था। तो उस टाइम भी उसने इस वर्ड को गाली की तरह यूज़ किया था और आज फिर ये बात उठी है ट्रांसजेंडर गाली। और ख़ासतौर से जब ये बात बार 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 जोड़ा जा रहा है कि आ, पहले भी बोला, पहले भी बोला। देखिए, कोई भी इस बात को बोले, चाहे उधर से बोले चाहे इधर से भी बोले, कोई भी बोले, ये सबसे पहले तो ये बोलना बंद करना पड़ेगा हर किसी को, क्योंकि कोई भी मतलब ये जो ट्रांसजेंडर है ना, ये kinnar अपनी खुशी से कोई नहीं बनते हैं, ठीक है। बहुत सारे मतलब ऐसा भी है केसेस जिन्होंने ऑपरेशन कराकर इस कम्युनिटी को ज्वाइन कर लिया है, तो ये उनकी चॉइस है। लेकिन अपनी खुशी से जो प्राकृतिक रूप से पैदा होते हैं ना ऐसे बच्चे, वो कभी अपनी खुशी से नहीं बनते हैं, वो अपनी लाइफ से बहुत दुखी रहते हैं। इन लोगों की जो लाइफ रहती है, एक बार इमेजिन करिए, इमेजिन करिए कि जब ये लोग सड़क पर पार होते हैं ना, ये कोई गाली नहीं है, kinnar hona koi gaali nahin है। इस वर्ड को यूट्यूब पर आजकल गाली के तौर पर जो यूज़ किया जा रहा है ना, ये बहुत गलत हो रहा है। इस चीज़ को आप लोग समझिए। जिस दिन आप लोगों की ये बातें उन लोगों के समाज तक पहुंच जाएगी ना, बहुत बुरा होगा आप लोगों के लिए। और ये सोचिए कि उन लोगों का दिल कितना दुखेगा। किसी का दिल दुखा के ना कोई कभी खुश भी नहीं रह सकता है। इस चीज़ को भी याद रखिएगा, ये कोई गाली नहीं है kinnar hona, समझ में आया? उस उन लोगों को तकलीफ़, उन लोगों की ज़िंदगी में कितनी तकलीफ़ होती है ना, ये सोचिए आप लोग, ये सोचिए, ये समझिए। सबसे पहली बात है, जब वो लोग रोड से पार होते रहते हैं ना, तो हम और आप जैसे आम इंसान जो दिखते हैं ना, नर और मादा की गिनती में जो हम लोग आते हैं, इन मतलब औरत और आदमी की गिनती में जो आते हैं, एक दूसरे को कोहनी मारते हैं, उन लोगों को इशारे से दिखाते हैं, मुस्की मारते हैं, हंसते हैं, ये सब जो हम लोग करते हैं ना, मैं मैं ऐसा नहीं करती हूँ, लेकिन फिर भी मैं अपने आप को इसलिए जोड़ रही हूँ कि इंसान जाति सबसे बुरी जाति है, सबसे बुरी ही जाति है। वो अपने अलावा और किसी को देखती नहीं है, स्वार्थी जाति है, एकदम स्वार्थ जात, स्वार्थ से भरे हुए लोग। उन लोगों को तकलीफ नहीं दिखता है लोगों को, उन लोगों के ऊपर हंसते हैं। क्या ऐसे जब वो लोग टेढ़ी मुस्की करके हंसते होंगे, उन लोगों की नज़र नहीं पड़ती होगी लोगों पर? एकदम पड़ती होगी, दिल दुखता होगा उन लोगों का भी, लेकिन वो लोग खुशी खुशी हंसकर चल देते हैं। उस चीज़ को और इतरा कर, हंसकर, थोड़ा एटीट्यूड दिखाकर, वो लड़कियों वाली अदाएं दिखाकर और हंसते हुए, साथ में हंसते हुए वो लोग निकल जाते हैं, इस चीज़ को भूल कर कि उस वो हंसी है, उनके ऊपर हंसा गया है, इस चीज़ को वो भूल कर निकल जाते हैं। ठीक है, ऐसी उनकी ज़िंदगी है। ठीक, अभी कितनी मुश्किल से, कितनी मुश्किल से उन्हों उन्हें अब राशन कार्ड मिल रहा है, उनकी आइडेंटिटी मिल रही है, उन्हें तीसरा तीसरा जेंडर, ट्रांसजेंडर, तीसरे जेंडर का दर्जा मिला है, तो उन्हें ये सब कुछ मिल रही है। कितने लोग इनमें पढ़े लिखे हैं, कितने लोग इनमें पढ़े लिखे हैं, पर इन्हें नौकरियां नहीं मिलती है, इन्हें कोई काम नहीं देता है। पता नहीं कोई क्यों काम नहीं देता है, नौकरी कोई नहीं, हाथ पैर होते हैं, सब कुछ होते हैं, दिखने में हमारे जैसे ही दिखते हैं, मेहनती दिखते हैं, सब कुछ दिखते हैं, पर कोई इन्हें काम नहीं देता है, ना सरकार देती है ना कोई काम देता है, कोई इन्हें काम नहीं देता है। लॉकडाउन में लॉकडाउन में पता है गरीब तो सबको नज़र आ रहे थे कि गरीब को खाना दो, गरीब को खाना दो, लेकिन कोरोना इनके लिए भी था, ठीक है, कोरोना इनके लिए भी था, लॉकडाउन इनके लिए भी था। भुखमरी वाली हालत हो गई थी इन लोगों की, भुखमरी वाली हालत हो गई थी इन लोगों की। इन लोगों के पास पैसे नहीं थे। इन लोगों के पास पैसे कब आते हैं? जब शादी ब्याह, जन्म जन्म ये सब चीज़ होता है तो ये लोग बधाई लेने जाते हैं, दूसरों की खुशी में खुश होते हैं ये लोग, आशीर्वाद देते हैं, और इन्हें जो नेक के पैसे मिलते हैं ना, उनसे इनका जीवन यापन होता है। एक तरह की भिक्षा, भिक्षा पर इनका जीवन चल रहा है। समझ में आया? लोग आते हैं, बोलते हैं कि उन लोगों का ग्रुप आया था, अरे दस हज़ार लेकर चले गए, पच्चीस हज़ार लेकर चले गए, पंद्रह हज़ार लेकर चले गए, लेकिन एक पूरा ग्रुप होता है, उस एक ग्रुप में दस हज़ार कितने कितने मतलब ये से बंटता है। और क्या जो दस हज़ार मांगते हैं वो दस हज़ार सब दे ही देते हैं क्या? आप ये समझिए, हम्म, कितने थोड़े थोड़े पैसे बचते होंगे वो सोचिए। हम लोगों का तो परिवार है, बूढ़े होने पर हमें हमारा परिवार देखेगा, नहीं भी देखेगा कोई बात नहीं, वो सब तो अपने अपने कर्म है, लेकिन एक उम्मीद तो होती है ना कि हमारे बच्चे हैं, हमें देखेंगे। इन लोगों के पास क्या उम्मीद है, कौन देखेगा इन्हें? ये लोग एक दूसरे का सहारा होते हैं। ये जो कमाते हैं ना, उसी में से अपना जीवन यापन करने के लिए रखते हैं, बुढ़ापे में अपना सहारा रखते हैं, अपना इलाज, अपने इलाज का पैसा ये लोग रखते हैं। मेरे मेरे यहाँ जो मैंने बोला ना कि जिनसे मेरी बात होती है, उन्होंने कई बार, दो चार बार मुझसे पैसे लिए हैं, दो चार बार मुझसे पैसे लिए हैं। क्यों? अपने परिवार को भेजने के लिए, अपने भाई की इलाज के लिए, भाई की पढ़ाई के लिए उन्होंने भेजा। जब ये ऐसे बच्चे जन्म होते हैं ना, तो इन्हें तिरस्कार तो कर दिया जाता है, समाज ही तिरस्कार कर देता है। माँ बाप ना भी तिरस्कार करना चाहे ना, माँ बाप के लिए उनके बच्चे बच्चे होते हैं, चाहे वो बेटा हो बेटी हो या इन इस तीसरी जाति में से हो, लेकिन माँ बाप अपने बच्चे को रखना चाहते हैं, लेकिन समाज उस परिवार को फिर तिरस्कार की नज़रों से देखने लगता है। तो मजबूरी में ऐसे बहुत सारे इंटरव्यू हैं यूट्यूब यूट्यूब पर, और बहुत सारे इंटरव्यू हैं, आप लोग देख लेना।
देख लेना आप लोग खोलकर। समझदार समाज ही ना उस परिवार को अजीब सा तिरस्कृत करने लगता है। तो फिर माँ बाप खुद अपने बच्चे को, जो अपने बच्चे को उठाकर, जो उनका तीसरा मतलब तीसरे दर्जे का जो बच्चा हो जाता है, उसे उठाकर वैसे समाज में दे देते हैं। बचपन से ही वो बच्चे नाचना गाना ये सब कुछ करने लगते हैं। किस लिए? सिर्फ अपना पेट भरने के लिए, जीवन यापन करने के लिए। कोविड काल में जब शादी ब्याह नहीं हो रहा था, कुछ भी ऐसे नहीं हो रहे थे, इन लोगों का घर कैसे चला होगा? इन लोगों के पेट में रोटी कैसे गई होगी? ये कभी आप लोगों ने सोचा है? इन लोगों के दर्द को कोई नहीं समझता है। बस इन्हें लोग देखकर ठिठोली कर देते हैं, हंस लेते हैं, इनका मजाक उड़ा लेते हैं। इन लोगों के नाम को गाली के तौर पर लोग एक दूसरे को दे देते हैं। ये इतनी घटिया, नीच और निचले दर्जे की बात है। ये बहुत निचले दर्जे की बात है। मैंने उसी समय सोचा था कि मैं इस चीज़ पर वीडियो बनाऊंगी, मैं बोलूँगी इस चीज़ को, लेकिन फिर मैंने उस समय मैं बिज़ी थी और फिर मैं अपने कामों में बिज़ी हो गई थी। अब मैं व्लॉग व्लॉग में मैं बिज़ी हो गई थी। लेकिन आज ये बात फिर से जब उठी है तो ये बात बोलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है। ये कोई गाली नहीं है, ये कोई गाली नहीं है। इन्हें आप जितनी इज्जत देंगे ना, उससे कहीं ज़्यादा इज्जत ये लोग देते हैं और दिल से दुआ देते हैं, दिल से दुआ देते हैं। आप इन्हें एक रोटी खिलाएंगे ना, ये आप लोगों को कितनी सारी दुआएं दे के जाते हैं। ये चीज़ समझिए आप लोगों को समझ में आया? जो हम हमें हमें ऐसा लगता है कि गाली दे दी, गाली दे दी, या फिर किसी को अरे तू तो ये है, तू तो वो है, ये बोलकर हम लोग किसी को नीचा दिखा देते हैं, तो वो नीचे नहीं है, वो नीचे नहीं है। उन्हें निचला दर्जा दिया है हम लोगों ने। हम लोग उन्हें नौकरी नहीं देते, हम लोग उन्हें अपने घर पे काम पे नहीं रखते, हम लोग उन्हें उनका मनमाना हक नहीं देते। उन्हें हक, क्या वो इंसान नहीं है? क्या वो इंसान नहीं है? अरे हमसे अच्छे तो जानवर हैं, कम से कम जानवरों में ये चीज़ तो नहीं होता है ना। वो लोग एक साथ खाते हैं, एक साथ घूमते हैं, एक साथ रहते हैं। उन लोगों का कम से कम ये ये चीज़ उन लोगों में नहीं होता है, नीचा दिखाना एक दूसरे को, ये चीज़ उन लोगों में नहीं होता है। आज के बाद शर्म आनी चाहिए आप लोगों को ये सब बात बोलते हुए कि तू ये है, तू वो है, तू ऐसा है, तू वैसा है। ये बात शर्म आनी चाहिए बोलने के लिए किसी को भी, ठीक है। इन लोगों में जब हमारे हमारे में किसी मतलब बोलते हैं ना कि हम हिंदू धर्म में इंसान में जब किसी की मृत्यु हो जाती है तो किस तरह से मृत्यु का मतलब श्राद्ध कर्म होता है और फिर लोगों को बुलाया जाता है, अच्छे से कंधा दिया जाता है, सब कुछ होता है। पर इन लोगों में वो नहीं होता है। इन लोगों में जब इन लोगों की मृत्यु होती है ना, रात के अंधेरे में छुप छुपा कर इनका इनका अंतिम संस्कार किया जाता है। रात के अंधेरे में छुप छुपा कर। और सिर्फ छुप छुपा कर अंतिम संस्कार नहीं होता है, अंतिम संस्कार तो कुछ होता ही नहीं, इन लोगों को दफनाया जाता है, दफनाया जाता है इन लोगों को। और इनकी जो बॉडी होती है ना, डेड बॉडी, लाश इनकी, उसे चप्पलों और जूतों से पीटा जाता है। क्यों पीटा जाता है पता है? ताकि तुम दोबारा कभी इस शरीर को इतना तिरस्कृत ये लोग खुद करते हैं कि तब तक दोबारा कभी इनकी आत्मा भगवान से जाकर ये गुहार लगाए कि हम मुझे कभी ये जन्म ना देना, कभी ये जन्म ना देना। और इनकी मृत्यु पे कोई भी इंसान इंसान होते हैं ये लोग, चले जाते हैं दुनिया से, लेकिन कोई मातम नहीं मनाता है। इसलिए नहीं मनाता है ना कि कभी भी उन्हों उन्हें ये लगता है कि ऐसी ज़िंदगी से, उनके समाज के लोगों को ये लगता है कि ऐसी ज़िंदगी से उसे छुटकारा मिल गया, ये खुशी की बात है, दोबारा ऐसी ज़िंदगी इन्हें ना मिले।
समझो ये लोग, समझो तुम लोग, जो तुम लोग ये कर रहे हो ना, बंद करो ये सब, बंद करो। मैं आप लोग उम्र में जो लोग ये कर रहे हैं ना, आप लोग उम्र में इतने बड़े होकर ऐसी हरकत मत कीजिए, मत कीजिए, ये बंद कीजिए इस चीज़ को। ये बहुत ही बेकार और गलत चीज़ हो रहा है। एक दूसरे से लड़ाई होना, सब कुछ होना अलग बात है, लेकिन ये जो बातें बोली जा रही हैं ना किसी बात को लेकर कि ये अरे तू तो ये है, तू तो वो है, ये एकदम गलत बात है, गलत बात है। इस चीज़ को बोलना बंद करिए आप लोग। किसी को भी kinnar बोलकर गाली दे देना, kinnar बोलकर नीचा दिखा देना, kinnar बोल के हंसना, ये मतलब हद है, हद है एकदम, नीचपने की हद है, एकदम ही घटिया बात है। मतलब बोलने बैठो तो इस चीज़ पे इस ये टॉपिक इतना लंबा चला जाएगा, इतना लंबा चला जाएगा ना कि बोल नहीं सकते हैं। वापस से मैं सोच ही रही थी कि मैं कभी जाऊंगी, मुस्कान दीदी से मिलूंगी, उनकी लाइफ कैसी होती है ये मैं उन लोगों के ज़बानी आप लोगों को सुनाऊंगी कभी। ये मैंने सोच रखा था, ये मेरे जहन में है और मैं बोलूँगी, ऐसा मैं video ज़रूर लेकर आऊँगी। लेकिन अभी फिर से कोविड केसेस हमारे जमशेदपुर में चार गुना तेज़ी से बढ़ रहे हैं और अब हम लोग बस्ती में नहीं जा सकते हैं, इसलिए टाइम नहीं मिला जाने का उस टाइम पे और कोविड केसेस बढ़ने लगे। लेकिन अब जैसे ही कोविड केसेस कम होंगे, मैं उन लोगों की मुंह से, उन लोगों की मुंह से आप लोगों को सुनाऊंगी कि उनकी ज़िंदगी कितनी दर्द भरी होती है। समझ में आया? आप लोगों को मैं सुनाऊंगी, सुनिएगा आप लोग। कोरोना काल में ये लोग बेचारे भूखमरी हैं, दो दो तीन तीन दिन तक ये लोग नहीं खा रहे थे। गरीबों को तो रोज़ ले जा ले जा के लोग अनाज दे रहे हैं, सब कुछ दे रहे हैं, फोटो खींच रहे थे, डाल रहे थे। क्या एक भी बंदे किसी ने इन लोगों के समाज को जाकर दान दिया? नहीं दिया। इन लोगों की हालत बहुत ख़राब हो गई थी। इन लोगों से जो जुड़ा होता है ना, वो नज़दीक से इनकी ज़िंदगी को जानता है। समझ में आया? ये लोग किसी के यहाँ पार्टी फंक्शन में जाते हैं, रात रात भर डांस करते हैं, सुबह थोड़े से पैसे मिलते हैं, क्योंकि जो एक हैवी अमाउंट होता है ना, वो एक पूरे ग्रुप को मिलता है। जो इनके मुखिया होते हैं ना, उन लोगों को मिलता है। फिर इनके मुखिया, इनके गुरु जो होते हैं, वो एक एक पर्सन में बांटते हैं, जाता है। तो ये थोड़ा थोड़ा अमाउंट मिलता है। रात रात भर मेहनत करना, नाचना, इतनी इतनी देर नाचना गाना, कितना पौष्टिक आहार मिल जाता है इन लोगों को। हमें बोला जाता है कि मेहनत करो, कर रहे हो, शरीर थक रहा है, पौष्टिक खाना खाओ, दूध पियो अच्छे से, ये करो वो करो। और ये लोग भी तो मेहनत करते हैं ना, कंटिन्यू डांस वांस करना, घूमना, इधर से उधर घूमना, सब कुछ करना, क्या शरीर मेहनत वाला काम नहीं है इन लोगों का? एक एज के साथ तो ये लोग नाच गा भी लेते हैं, लेकिन एक एज के बाद इन्हें नाच गाना भी नहीं मिलता है। तब इनकी ज़िंदगी कैसे चलती होगी, ये सोचिए आप लोग, समझिए, समझ में आया? और ये kinnar वर्ड को गाली के तौर पर देना बंद करिए, बंद करिए। ये बहुत ही बहुत ही घटिया काम है ये, बहुत ही। मुझे पता है मेरे इस video के बाद और भी मुझे बहुत ज़्यादा कुछ बोला जाएगा, बट मुझे कोई परवाह नहीं है, मुझे कोई परवाह नहीं है। जितना बोलना था मैंने बोल दिया।